प्रिय छात्रों, आदरणीय अभिभावकों और MGCI के शुभ चिंतकों को मैं Vijay Jat MGCI की ओर से सादर प्रणाम करता हूं। दोस्तों, आज मैं यहां पर CUET 2023 में MGCI के धमाकेदार परिणाम को लेकर आया हूं। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी MGCI के छात्रों ने पूरे भारत में अपना, अपने माता-पिता और अपने शिक्षकों का नाम रोशन किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि MGCI अपने कमिटमेंट के लिए जाना जाता है और हमारा कमिटमेंट है कि हम हर वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में बेहतर परिणाम देने के लिए जाने जाते हैं और यह काम इस बार भी हमारे छात्रों ने किया है। तो मैं यहाँ पर आज लेकर आया हूँ MGCI की टॉप 10 स्टूडेंट्स के परिणाम। मैं यहाँ पर क्षमा चाहूँगा कि मैं सभी छात्रों के नाम नहीं ले पा रहा हूं, लेकिन मैं नेक्स्ट वीडियो में उन सभी छात्रों के नाम लूंगा जिनके परिणाम मेरे पास आए हैं। तो जिन छात्रों ने अपने परिणाम मुझे नहीं पहुंचाए हैं, वे छात्र इस नंबर पर अपने परिणाम भेजने का कष्ट करें, जिससे कि मैं नेक्स्ट वीडियो में उन छात्रों का भी नाम ले सकूं। तो अब देर ना करते हुए हम चलते हैं MGCI के टॉप 10 स्टूडेंट्स पर, और उसमें सबसे पहला नाम है हेमांशी पंवार। हेमांशी पंवार की अगर हम बात करें तो इस छात्रा ने 600 में से 512.89 अंक लेकर आई है और यह सिर्फ किसी एक विषय के हिसाब से नहीं है, एक विषय के अंदर नहीं है। ये अगर देखें तो तीनों विषय में उसका परिणाम बेहतर रहा है। अगर आप एग्रीकल्चर में देखेंगे तो 99.92, मतलब हम बोल सकते हैं कि लगभग 100 परसेंटाइल। बायोलॉजी में देखेंगे तो 98.22 और केमिस्ट्री में देखेंगे तो 96.96। और ऐसे अगर इसके मार्क्स देखें तो 512.89 है 600 में से। ऐसे ही अगर हम दूसरे नंबर पर देखें तो ध्रुव पाटीदार है, और ध्रुव पाटीदार के 600 में से अगर हम देखें तो 600 में से 504.98, मतलब लगभग 505 मार्क्स आए हैं। और इस बच्चे ने भी तीनों विषय में बराबर परफॉर्म किया है। एग्रीकल्चर में 99.77, बायोलॉजी में 96.40 और केमिस्ट्री में 97.35। MGCI के बारे में अगर हम कहें तो ईस्ट हो या west, MGCI is the best subject, कोई सा भी हो MGCI is the next. सभी विषय में MGCI के छात्रों ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है और यह उस कंडीशन में है जब मध्य प्रदेश के अंदर MGCI के बच्चे 11th और 12th में एजी 1 2 3 पढ़ के आते हैं और CUET में उनको एबीसी से तैयारी करना रहता है।
मतलब एक कम लेवल की पढ़ाई उन्होंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में की है और उसके बाद में भी सीयूईटी के अंदर उनका प्रदर्शन बेहतरीन रहा है। अब आप सोचिए कि जब भविष्य में एमपी बोर्ड में एबीसी सब्जेक्ट आएगा, जो निश्चित रूप से आने वाला है, उस समय MGCI के बच्चे सीयूईटी में कितना अच्छा प्रदर्शन करेंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं कि जब ये एबीसी से तैयारी करेंगे तब MGCI के बच्चे सीयूईटी में 600 में से कम से कम 550 नंबर लेकर टॉप 10 में अपना स्थान बनाएंगे। जिस प्रकार एमपी PAT में टॉप 10 में सर्वाधिक छात्र MGCI के होते हैं, इसी प्रकार आप भविष्य में देखेंगे तो सीयूईटी की टॉप 10 में भी आपको अधिकतर बच्चे MGCI के ही दिखाई देंगे। आगे हम देखते हैं, थर्ड नंबर पर है पवन किरार। और पवन किरार का अगर हम प्रदर्शन देखें तो आप देखेंगे कि बायोलॉजी सब्जेक्ट के अंदर उसके 100 परसेंटाइल है। सोचिए आप, बायोलॉजी एक ऐसा विषय है जिसका अगर हम सीयूईटी के अंदर देखें तो उसके अंदर एग्रीकल्चर वाले बच्चे भी हैं उस बायोलॉजी के अंदर, और साथ में जिनका ट्वेल्थ में बायोलॉजी था वो बच्चे भी हैं, और उन सब के साथ में इस बच्चे ने 100 परसेंटाइल लेकर आया है। तो इसका परफॉर्मेंस देखें तो काबिल तारीफ है और इसके लिए मैं इस बच्चे को बधाई देना चाहूंगा। फिर नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट है आकांक्षा राठौर। और आकांक्षा राठौर का अगर आप प्रदर्शन देखेंगे तो एग्रीकल्चर में 98.78, बायोलॉजी में 98.22, केमिस्ट्री में 96.40 के साथ में उसके बाद में देखें तो लवेश, और लवेश का अगर देखें तो एग्रीकल्चर में 96.73, 98.22, 94.04 केमिस्ट्री में, और ऐसे इसका ओवरऑल अगर मार्क्स देखें तो वो है 463.24। फिर है गौतम पाटीदार, और गौतम पाटीदार का आप देखेंगे तो एग्रीकल्चर में 99.92, मतलब ये भी लगभग 100 परसेंटाइल के आसपास। साथ में देखें तो बायोलॉजी में 86.75 और केमिस्ट्री में 92.31, और ऐसे ओवरऑल मार्क्स इसके देखें तो 453.49। फिर उसके बाद में है नमन धाकड़, और इन्होंने एग्रीकल्चर में 94.96, बायोलॉजी में 89.38 और केमिस्ट्री में 95.85। और ऐसे इनका परफॉर्मेंस देखें, कुल मार्क्स देखें तो 600 में से ये लेकर आए हैं 444.94। फिर उसके बाद में है गौरांग शर्मा, और गौरांग शर्मा की बात करें तो इन्होंने एग्रीकल्चर में 95.20, बायोलॉजी में 94.18 और केमिस्ट्री 91.07, टोटल मार्क्स इनके 433.81।
फिर है गौरव पाठक, और गौरव पाठक के देखें तो 98.78 एग्रीकल्चर में, 81.68 बायोलॉजी में, 93.11 केमिस्ट्री में, और ऐसे कुल अंक देखें तो 426.29। और अंत में है आर्यन जैन, और आर्यन जैन के एग्रीकल्चर में 98.86, बायोलॉजी में 81.68 और केमिस्ट्री में 91.07, और ऐसे कुल इनके मार्क्स हैं 418.88। यहां पर अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल के साथ में सभी बच्चों ने सभी विषय में काफी अच्छा परिणाम दिया है और यही MGCI की ताकत है, यही MGCI की पावर है कि MGCI किसी एक सब्जेक्ट्स के लिए नहीं जाना जाता, MGCI सारे सब्जेक्ट्स के लिए जाना जाता है और सारे सब्जेक्ट में ही बेहतर परिणाम MGCI देता आ रहा है और आगे भी देता रहेगा। तो ये है हमारे टॉप टेन स्टूडेंट्स। बाकी छात्र जो हैं उनका नाम मैं नहीं ले पा रहा हूं, उनका नाम नेक्स्ट वीडियो में जरूर आएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम टॉपर से भी मुलाकात करेंगे और टॉपर से हम जानेंगे कि उनकी मेहनत या उन्होंने कैसे साल भर तैयारी की, साथ में उनसे कुछ टिप्स भी हम लेंगे जो कि आगे चल के हमारी पढ़ाई में हमारी हेल्प करेंगे। इसी के साथ में आगे के वीडियो में आप देखेंगे तो इसके अंदर हम ICAR में काउंसलिंग के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना है, BHU में काउंसलिंग के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि ICAR में अगर आप देखेंगे तो काउंसलिंग में जो सब्जेक्ट आपका ट्वेल्थ में था आपको उसी सब्जेक्ट का परसेंटाइल देना है, लेकिन BHU में आप जो आपके बेस्ट थ्री है आप वो दे सकते हैं। जैसे एग्रीकल्चर का बच्चा है तो उसको एबीसी से BHU दे सकता है, लेकिन बायोलॉजी वाला बच्चा अगर एग्रीकल्चर में अच्छा परफॉर्म किया हो तो वो भी एबीसी से दे सकता है। तो ऐसी कुछ बातें हैं जिनके ऊपर हम चर्चा नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। तो साथियों, ये था MGCI का परिणाम और इस परिणाम में जितना योगदान छात्रों का है, जितना योगदान MGCI का है, उतना ही योगदान MGCI पर विश्वास करने वाले शुभ चिंतकों का है। तो साथियों, मैं इन परिणाम के लिए, MGCI पर विश्वास दिखाने के लिए आप सभी का दिल से आभारी हूं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं हम एक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।